आसान रहा BJP के लिए है ना Samajwadi Party के लिए है, लेकिन जब वोटिंग की शुरुआत क्योंकि हो चुकी है, काउंटिंग होगी, उसके बाद पता चलेगा कि आखिर किसके खाते में Rajya Sabha की ये सीट जाती हुई नजर आ रही है। मेरे सहयोगी लगातार अमित मेरे साथ बने हुए ग्राउंड जीरो से। अमित, Samajwadi Party की तीसरी सीट की बात करें, वहां पेच फंसता हुआ नजर आ रहा है और पेच फंस भी वहां पर रहा है क्योंकि एक बार पहले हम 2018 में देख चुके हैं राजा भैया ने जो कुछ किया किंग मेकर की भूमिका में आए। एक बार फिर से राजा भैया, जयंत चौधरी और साथ ही ओम प्रकाश राजभर किंग मेकर की भूमिका में है।
देखिए, इस राजा भैया और तमाम, चाहे जयंत चौधरी हों, वो किंग मेकर की भूमिका में तो है ही हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें मनोज पांडे, जो कि विधानसभा में नंबर 2 के नेता थे, Samajwadi Party के मुख्य सचेतक पद से पर तैनात थे, उन्होंने इस्तीफा दिया है और इस वक्त मनोज पांडे ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात कर ली है। मनोज पांडे की मुलाकात मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से हुई है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अभय सिंह की भी मुलाकात हुई है। ये सब बागी विधायक है Samajwadi Party के, राकेश पांडे और विनोद चतुर्वेदी, दो और विधायक, यानी कुल 4 विधायकों से मुलाकात हुई है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की, और वो भी विधानसभा के अंदर, विधानसभा सचिवालय के अंदर ही इनकी मुलाकात हुई। तो जाहिर तौर पर इन चारों विधायक ने क्रॉस वोटिंग कर दी है और क्रॉस वोटिंग करने के बाद इन्होंने जाकर मुलाकात की है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से। तो Samajwadi Party के जो विधायक हैं, जिस तरीके से सिद्धार्थनाथ सिंह से जब मैंने बातचीत की थी तो उन्होंने साफ कहा था कि Akhilesh Yadav अपने ही विधायकों को बचा कर नहीं रख पा रहे हैं, अपने ही विधायकों को खुश नहीं रख पा रहे हैं। तो जाहिर तौर पर हर उनका विधायक जो है, हर विधायक जो है जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। तो एक बात तो साफ हो गया कि उनका जो कद्दावर नेता Akhilesh Yadav के पार्टी का मनोज पांडे, वो अब जय श्री राम बोलेंगे और उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की है। तो जाहिर तौर पर आज जब मुख्य सचेतक पद से उन्होंने इस्तीफा दिया है तो आने वाले दिनों में और भी उनके इस्तीफे हम देख सकते हैं। इसके अलावा अभय सिंह कई बार के विधायक हैं, उन्होंने भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात कर ली है।
जी ठीक है अमित, और ये देखने वाली भी बात होगी कि आखिर क्या अपने विधायकों को Samajwadi Party बचाकर रख पाएगी या नहीं रख पाएगी।
राकेश पांडे और विनोद
मैं लौटूंगी अमित आपके पास, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार के पूर्व मंत्री और विधायक सिद्धार्थनाथ सिंह ने Akhilesh Yadav पर बड़ा हमला बोला। सिद्धार्थनाथ सिंह ने कहा, Akhilesh Yadav से अपना घर तो संभल नहीं रहा, दूसरों पर आरोप प्रत्यारोप लगा रखे हैं।
हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सिद्धार्थनाथ सिंह, पूर्व मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार, कद्दावर मंत्री हैं BJP के। सर, 8 वोट जो हैं BJP के कम हो रहे हैं, लेकिन राकेश प्रताप सिंह Samajwadi Party के, अभय सिंह, विनोद जी हैं एक विधायक, और भी तमाम विधायक हैं जो क्रॉस वोटिंग कर रहे हैं। किस तरीके से देख रहे हैं? सभी 8 विधायक दिल्ली पहुंच रहे हैं। आप
देखिए, मेरे को नहीं पता कौन क्रॉस वोटिंग कर रहा है या नहीं कर रहा है, मगर मेरे को ये जरूर पता है कि अखिलेश जी सुबह से रो रहे हैं और वो कह रहे हैं कि उनके वोटर्स चले गए हैं। तो अखिलेश जी के माध्यम से जरूर पता चल रहा है, मगर ये जरूर साफ दिख रहा है कि भारतीय जनता पार्टी के 8 के 8 जो Rajya Sabha के उम्मीदवार हैं वो अब दिल्ली जा रहे हैं और Rajya Sabha में दिखेंगे आपको।
मैं Akhilesh Yadav को कोट अनकोट करता हूं, उन्होंने कहा कि जिन विधायकों को लाभ पाना है, कुछ बड़े वादे किए गए हैं, वो जो हैं दूसरे पार्टी को वोट करेंगे, यानी BJP के उम्मीदवार को वोट करेंगे।
अपना घर संभलता नहीं अखिलेश जी से, दूसरों पे आरोप प्रत्यारोप कर रहे हो, तो बहाने ढूंढना कम करो, अपने अंदर झांकिए अखिलेश जी और बताइए कि आपने आपकी नीतियां क्या हैं। आप घर हाउस में खड़े होकर इकबाल इकबाल कर रहे हो, जिसने कहा था हिंदू मुसलमान रह नहीं सकते, पार्टीशन होना चाहिए, और आप जय श्री राम का नारा नहीं लगाने को तैयार थे। तो इसके मतलब साफ है अखिलेश जी कि आपकी नीतियों से आप ही के कार्यकर्ता, आप ही के विधायक खुश नहीं है।
कई विधायक हैं अब Samajwadi Party के जो जय श्री राम बोल रहे हैं।
नहीं, मैं तो कहता हूँ सभी को बोलना चाहिए और मन ही मन सभी बोलते रहेंगे। मैं अखिलेश जी नहीं बोलना चाहते क्योंकि अखिलेश जी जो हैं उनको मोहम्मद इकबाल ज्यादा याद आ रहा था।
Thank you sir. Siddharthnath Singh BJP के विधायक हैं, पूर्व मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार के, और जिनका साफ साफ ये कहना है कि Akhilesh Yadav से खुद का अपना घर संभल नहीं रहा है तो दूसरों पर वो आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट कमलेश के साथ अमित कुमार सिंह, News18 India, Lucknow.
मेरे सहयोगी अमित सिंह लगातार मेरे साथ बने हुए हैं। अमित, संजय सेठ की अगर हम बात करें तो संजय सेठ को उतारना चुनावी मैदान में, क्या ये BJP की उसी तरीके की स्ट्रैटेजी थी जो पहले भी वो अपनाती आ रखी है? क्योंकि Rajya Sabha के लिए अगर देखा जाए Samajwadi Party से पहले जो है संजय सेठ जा चुके हैं।
देखिए, आप बिल्कुल संजय सेठ पहले से ही Rajya Sabha में वो जा चुके हैं, Rajya Sabha के सदस्य रह चुके हैं। एक बार फिर से उन्होंने नॉमिनेशन भरा हुआ है। मेरे साथ इस वक्त जाहिद वेद हैं जो विधायक हैं। और ये बताइए, आपके जो नेता हैं मनोज पांडे, जो विधानसभा में नंबर 2 के नेता हैं अखिलेश यादव के बाद, उन्होंने मुख्य सचेतक पद से इस्तीफा दे दिया। योगी आदित्यनाथ से अभी विधानसभा के सचिवालय में ही मुलाकात की है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, पहली बात वो हमारे नेता नहीं है, हमारे नेता माननीय Akhilesh Yadav जी हैं। हाँ, मुख्य सचेतक थे वो, और उन्होंने इस समय पे जो इस्तीफा दिया है, इस समय पे इस्तीफा उनको नहीं देना चाहिए। मुझे भरोसा है, विश्वास भी है। मुलाकात करना तो अलग बात है कि जो भारतीय जनता पार्टी की थैली चली है, उस थैली के लोभन में मनोज पांडे जाने वाले नहीं हैं।
नहीं, इसके अलावा अगर हम बात करें तो अभय सिंह, राकेश पांडे और विनोद चतुर्वेदी, ये तीन नेता जो तीन विधायक हैं, इन्होंने भी योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की है और क्रॉस वोटिंग इन तीनों लोगों ने की है।
नहीं, मुलाकात
अभय सिंह ने तो अयोध्या में राम मंदिर का पोस्टर जो है, वो जो फोटोग्राफ है, उन्होंने अपने फेसबुक पर लगा दिया और जय श्री राम भी बोल रहे हैं वो।
देखिए, अयोध्या के फोटो लगाना कोई बुरी बात नहीं है, जय श्री राम बोलना कोई बुरी बात नहीं है। हम लोग भी काकर में जाते हैं, हमारी फोटो आप देखेंगे, कई जगह दुर्गा पूजा पे ऐसा ओढ़े रहते हैं कि भगवा हम खुद ओढ़े रहते हैं। भगवा के रंग से कोई नफरत Samajwadi Party को नहीं है। राकेश सिंह हो चाहे अभय सिंह जी हो, अभय सिंह जी के लिए नेताजी ने बहुत कुछ किया है। मुझे भरोसा है कि अभय सिंह पार्टी के खिलाफ नहीं जाएंगे, मुख्यमंत्री के दबाव में आने वाले नहीं हैं।
दयाशंकर सिंह मंत्री हैं उत्तर प्रदेश सरकार में, उन्होंने कहा है कि मनोज पांडे जो है सनातन धर्म को मानने वाले हैं।
तो सनातन धर्म को मानने वाले तो हमारे Akhilesh Yadav जी भी हैं।
अनुराग सर से बात कराना।
ये नहीं है कोई तो धर्म किसी एक का होता है, धर्म किसी एक कोई ठेकेदार नहीं होता। मैं जान लीजिए, कोई भी हो दुनिया के अंदर धर्म किसी एक आदमी का ठेकेदार नहीं होता, चाहे कोई धर्म हो, मानने वाले हर धर्म के लोग हैं।
ठीक है, thank you. तो आप सुन सकते हैं इनका साफ साफ ये कहना है, भले ही ये नेता जो है मनोज पांडे, भले ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से
तो देखिए, यूपी में Rajya Sabha की एक सीट को लेकर सियासत बहुत तेज हो चुकी है। BJP की 8वीं और Samajwadi Party की तीसरी सीट पर पेच फंसा हुआ है। सूत्रों के मुताबिक Samajwadi Party के 7 विधायक BJP के पक्ष में क्रॉस वोटिंग कर सकते हैं। Samajwadi Party विधायक मनोज पांडे ने व्हिप चीफ पद से इस्तीफा दे दिया है, जबकि सपा के विधायक राकेश पांडे, अभय सिंह, विनोद चतुर्वेदी, महाराजी प्रजापति, पूजा पाल क्रॉस वोटिंग कर सकते हैं। ये सभी विधायक कल रात Akhilesh Yadav की डिनर में नहीं पहुंचे थे। तो एक सीट को लेकर पेच फंसा हुआ है। ऐसे में Samajwadi Party की तरफ से भी लगातार ये कोशिश की जा रही है कि अपने लोगों से बातचीत की जा सके। ऐसे में आप समझिए कि कल डिनर पार्टी का आयोजन Akhilesh Yadav की तरफ से अपने घर पर किया गया था, लेकिन ये 7 विधायक वहां पर नहीं पहुंचे थे। हालांकि 8वें विधायक की बात करें पल्लवी पटेल, वो भी नहीं पहुंची थी, उनकी भी शायद कुछ दिनों से नाराजगी थी, लेकिन News18 से बातचीत करने उन्होंने इस बात को क्लियर कर दिया है कि वो Samajwadi Party के पक्ष में ही वोट करेंगी। तो इस पूरे मुद्दे पर पूर्व सीएम Akhilesh Yadav और शिवपाल यादव का बयान भी सामने आया। क्या कुछ उन्होंने कहा, ये आपको सुनाते हैं।
जो दूसरों के लिए गड्ढे खोदते हैं, एक दिन वो खुद भी उस गड्ढे में गिरते हैं। चंडीगढ़ में भी आपने देखा था कि किस तरीके से अधिकारियों से मिलकर के, और बैलेट अगर न होता, सीसीटीवी कैमरे न होते तो शायद परिणाम कुछ और दिखाई देता। लेकिन सुप्रीम कोर्ट को बधाई जिसने कम से कम चंडीगढ़ और लोकतंत्र को बचा लिया। BJP चुनाव जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपना सकती है, कोई भी लाभ देने के लिए आश्वासन दे सकती है। BJP है, जीतने के लिए सब कुछ करेगी।
ये आप लोगों के द्वारा पता चल रहा है। और ये देखिए, Samajwadi Party के चुनाव चिन्ह से जीते थे, तो देखिए देखा जाएगा आगे इस तरीके से अगर होगा तो फिर बाद में हम लोग भी देखेंगे।
तो Akhilesh Yadav, शिवपाल यादव को आप सुन रहे थे, कह रहे हैं साफ तौर पर कि भारतीय जनता पार्टी जीत दर्ज करने के लिए कुछ भी कर सकती है। लगातार मेरे सहयोगी अमित बने हुए हैं। अमित, पल्लवी पटेल की बात करें, कल वो भी डिनर पार्टी में नहीं पहुंची थी, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि Akhilesh Yadav पल्लवी पटेल की जो है बातचीत हुई है, उन्हें कोई नाराजगी नहीं, और शायद आपने भी पल्लवी पटेल से खुद बात की।
जी हाँ, बिल्कुल अनुपमा, पल्लवी पटेल से खुद मेरी भी बातचीत हुई है। पल्लवी पटेल ने कहा है कि वो Samajwadi Party के कैंडिडेट यानी पीडीए के जो उम्मीदवार है उसे वो वोट करेंगी। लेकिन जो हमारे सोर्सेस बता रहे हैं कि आज सुबह उनकी Akhilesh Yadav से फोन पे भी बातचीत हुई है। कल वो डिनर में नहीं पहुंची थी, लेकिन आज सुबह जब फोन पर बातचीत हुई है तो Akhilesh Yadav के साथ पल्लवी पटेल की तीखी नोकझोंक, तीखी बहस हुई है फोन पर। लेकिन पल्लवी पटेल ने यह साफ किया है कि भले ही वो तीखी नोकझोंक हुई हो, पहले ही हमारे जो सोर्सेज बता रहे हैं कि इसके अलावा भी पल्लवी पटेल ये बता रही हैं कि वो Samajwadi Party के उम्मीदवार को वो वोट करेंगे। तो पल्लवी पटेल को छोड़ दे तो बाकी जो 7 विधायक जो कल के डिनर में नहीं पहुंचे थे उसमें मनोज पांडे, अभय सिंह, राकेश पांडे, राकेश सिंह, महाराजी, ये तमाम वो विधायक हैं, विनोद, ये तमाम वो विधायक हैं जो कल के डिनर में नहीं पहुंचे थे और वो आज क्रॉस वोटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा 4 तो ऐसे नाम है, राकेश पांडे, अभय सिंह, मनोज पांडे, ये तमाम विधायक जो है Samajwadi Party के बागी विधायक हैं, इन्होंने क्रॉस वोटिंग की है। और मनोज पांडे ने तो खास तौर से कहा है, मनोज पांडे ने कि वो जो है एनडीए के प्रत्याशी को वोट किए हैं और उसके बाद उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भी मुलाकात की है।
जी
तो एक साफ है कि जो 8वां उम्मीदवार है BJP का संजय सेठ, वो एक बार फिर से हो सकता है कि 5 बजे के बाद जब काउंटिंग हो तो वो दिल्ली Rajya Sabha में जाकर वहां पर शपथ लें। जी।
बिल्कुल अमित, और ये देखने वाली बात होगी कि आखिर जब रिजल्ट आएंगे तो रिजल्ट जो है क्या वो बिल्कुल अलग होंगे या वही होंगे जो भारतीय जनता पार्टी सोच रही है। मैं लौटूंगी आपके पास अमित, लेकिन ओम प्रकाश राजभर ने चुनावों में Samajwadi Party की तरफ क्रॉस वोटिंग का दावा किया है, आपको सुनाते भी है क्या कुछ कहा उन्होंने।
जो भारतीय जनता पार्टी के तरफ से 8 उम्मीदवार खड़े हैं, आठों जीतेंगे। जो खबरें अटकलों के बाजार में बहुत तैर रही थी, कल क्लियर हो गया। राजा भैया ने ओपन आकर के सामने बता दिया। मैं भी उनसे मिला था, बातचीत हुई तो मैंने बताया कि राजा भैया जी वोट देंगे और जितने सहयोगी दल के लोग हैं सब लोग साथ में हैं, भारतीय जनता पार्टी साथ में है। और मज़े की बात यह है कि Samajwadi Party की तरफ से लोग खुल करके वोट देने के लिए रजामंद हैं और आ रहे हैं, लोग वोट देंगे। सपा के तरफ से क्रॉस वोटिंग होगी और भाजपा को जिताने के लिए, एनडीए को मजबूत करने के लिए लोग वोट देंगे।
तो Samajwadi Party के नेताओं को इस बात की आशंका है कि उनके खेमे में फूट हो सकती है और कुछ लोग पार्टी लाइन से अलग वोट कर सकते हैं। वह इन सब के बीच में भारतीय जनता पार्टी अपनी 8 सीटों को जीतने का दावा कर रही है।
इससे प्रभावित बहुत सारे विधायक भाजपा के प्रत्याशियों को जिताना चाहते हैं और भाजपा के पास अपने बहुमत से ज़्यादा नंबर हैं। Samajwadi Party ने तीसरा प्रत्याशी खड़ा करके गलती की है, चुनाव की जरूरत नहीं थी, लेकिन उन तीसरा प्रत्याशी उनके पास नंबर नहीं थे तब भी उन्होंने खड़ा किया है।
तो ये देखिए, Samajwadi Party के चुनाव चिन्ह से जीते थे, तो देखिए देखा जाएगा आगे इस तरीके से अगर होगा तो फिर बाद में हम लोग भी देखेंगे।
तो अलग अलग दावे सबकी तरफ से किए जा रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी अपनी जीत का दावा तो कर रही है और Samajwadi Party को तीसरी सीट पर दांव खेलना लगातार महंगा पड़ता हुआ अब दिखाई दे रहा है।
विधायकों का समर्थन, आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी के सभी प्रत्याशियों के साथ है। परिणाम BJP के पक्ष में आ रहा है।
सर, सपा के कुछ विधायक नाराज हैं, क्रॉस वोटिंग।
वही मैं कह रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में विधायकों का समर्थन और आशीर्वाद दोनों है। हमारे 8 के 8 प्रत्याशी जीतेंगे।
चुनाव के बारे में निष्पक्ष होना चाहिए, लोकतंत्र तभी मजबूत होगा। सत्ता का दुरुपयोग जो लोग करेंगे वो लोकतंत्र के हितैषी नहीं है।
अखिलेश जी ने कहा है अगर कोई धोखा देगा तो अपने हक में कांटे बोएगा।
हाँ बिल्कुल, अखिलेश जी उत्तर प्रदेश के नहीं देश के सबसे बड़े नेता हैं। जो भी धोखा देगा वो अपनों को धोखा देगा।
वहीं कैबिनेट मंत्री संजय निषाद ने भी बहुमत होने का दावा किया। उन्होंने क्या कुछ कहा यह भी आपको सुना देते हैं।
निश्चित रूप से मेरा जो 8वां कैंडिडेट है वो जीतेगा, क्योंकि संख्या बल हमारे पास है, बहुमत हमारे पास है, सारे लगभग दल हमारे पास है और विपक्ष का एक दल बचा हुआ उसके अंदर भी, क्योंकि जब दल हमारे साथ आ गए तो विधायकों के दिल भी आ जाते हैं। और निश्चित रूप से कोई भी जनप्रतिनिधि प्रदेश में विकास चाहता है, अपने क्षेत्र में विकास चाहता है, अपने समाज और अपने क्षेत्र की सुरक्षा और समृद्धि चाहता है और सम्मान चाहता है। ऐसे में ढेर सारे विधायक वोट करेंगे और देखिए बम्पर वोटों से भारी अंतर से जीतेंगे हम।
तो देखिए, 7 विधायक बेहद नाराज चल रहे हैं। क्रॉस वोटिंग होगी या नहीं होगी 5 बजे के बाद पता चलेगा। मेरे सहयोगी लगातार अमित मेरे साथ बने हुए हैं। अमित, 7 विधायक नाराज हैं। पल्लवी पटेल जो है इस बात को लेकर कई बार इशारा दे चुके हैं कि जया बच्चन की वजह से वो नाराज चल रही थी, लेकिन ये 7 विधायक क्यों नाराज है, इनकी नाराजगी की वजह क्या है?
देखिए, अब अगर हम बात कर ले अभय सिंह हो चाहे राकेश प्रताप सिंह हो, ये लोग अयोध्या जाना चाहते थे। जो मेरी इनसे फोन पे बातचीत हुई है, अब उनका कहना था कि ये लोग अयोध्या जाना चाहते थे, लेकिन पार्टी के नेता Akhilesh Yadav ने अयोध्या जाने के लिए मना कर दिया। तो अपने आराध्य से वो मिलने के लिए नहीं जा पाए, अपने आराध्य का दर्शन नहीं करने के पाए। और अभय सिंह ने तो अपने फेसबुक के वॉल पर उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले अपडेट की है और भगवान राम के मंदिर का फोटोग्राफ लगाया है। तो जाहिर तौर पर इन दोनों नेताओं का साफ साफ ये कहना है। पल्लवी पटेल भले ही आज जो उनसे हमारी बातचीत हुई है वो Samajwadi Party के उम्मीदवार को वोट कर रही है, लेकिन उनका भी जया बच्चन को लेकर नाराजगी पार्टी से चल रही है। और जाहिर तौर पे जिस तरीके से आज सुबह में उनकी बातचीत हुई है, जो सूत्र हमारे बता रहे हैं Akhilesh Yadav से, उसमें तीखी नोकझोंक भी हुई है। इसके अलावा विधायक विनोद हैं और ये जो तमाम दूसरे विधायक हैं, इनका कहना है कि जो पार्टी की नीतियां थी उस नीतियों से इनकी नाराजगी थी और जाहिर तौर पर इसी वजह से इन्होंने रुख अब BJP की तरफ किया, बागी हो गए हैं। और ये जो 7 विधायक हैं, कुल 8 विधायक कल के डिनर में, Akhilesh Yadav के डिनर में नहीं पहुंचे थे, लेकिन उनमें से जो 7 विधायक है ये क्लियर हो चुका है कि वो क्रॉस वोटिंग करेंगे और वो BJP यानी एनडीए के उम्मीदवार को वो वोट करेंगे। और इसीलिए एनडीए काफी ज्यादा कॉन्फिडेंट भी है, चाहे वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हो, डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य हो, डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक हो या फिर।
बिल्कुल अमित, और नाराजगी की वजह सबकी अपनी अलग अलग है।